सो हेगाई स्वागत आपके एक पर फिर से आप ही के यूटिव चैनल में और आज किस वीडियो में बात करेंगे भी ब्राइट कॉम गुरूप को लेकर ब्राइट कॉम गुरूप में आपने देखा होगा भी ट्रेडिंग सस्पेंड हो चुकी है आपके जो शिरवो गायव हो ब्राइट कॉम के उपर यह फिर आप लोगो देखो कि भी जो डेट आई है वह बहुत जादा इंपोर्टेंट अभी ब्राइट कॉम के शेर ओल्डर के लिए भी यह फिर आप लोगो देखो कि अगर आप ने खरीदारी किये करण टाइम में तो आपने देखा हो का भी लग को मिलेगे ठीक है तो इस दिन ट्रेडिंग हो जाएंगे उसके अगल दिन फ्रीज हो जाएंगे फिर से गायब हो जाएंगे यह सबी के साथ अगयले आपके साथ नहीं है तो चलिए देख लेते खबर यहां पर आप लोग देख सकते हो भी कंपनी के तरफ से 15 तारीकों यह है कि इसके बारे में भी यहां पर आशा बताया गया है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कंपनी के जो मुल्यवान यानि वेल्यूवल जो शेर होल्डर से उनके लिए अपडेट आई है वी रिकॉनाइजड वी रिकॉनाइज धिफा हार्शिप एंड स्ट्रेस एंड इस अफ्ट्रेडिंग इन ब्रैटकॉम ग्रूप लेमिटेड शेर हैज कोज्ट आप लोग देखो कि जो यह शेर यहां ब्रैटकॉम के अंदर जो शेर जितने भी व्यापार में जो लिलंबन हुआ है यानि कि जो ट्रेडिंग सस्पेंड होते वे नजर आई है इसके कान उ सब्सक्राइरिटी एंड रिशूरेंस रिगार्डिंग आवर क्रेंट चैलेंजज एंड इस स्टेप्स वी आटेकिंग टू एड्रेस देम तो यहां पर कंपनी क्या कहती है कि हमें इस स्थिति के कारण है कोई जो एस विदा है यानि कि इनकोंवियंस जो हुई है इस विद के लिए आप लोग देखो गए हमें जो कदम उठाना है हम उठाएंगे उनोंने उनके और शार भी आप लोग सबस्त अ और जो आसवासन है वह पर्दान करने के लिए परतिवत है थो यह कंपनी बोला गया है वहीं रिजन क्या रहा है भी सस्पेंड कंपनी के अंदर जो श इन दोनों के और मैंने आपको बार-बार बोला था कि जो ये पुराना इसका ये क्या बोलते हैं भी जो ओड़िटर गए है न भी ये एक बड़ा जटका लगने वाली खबर थी ठीक है आपने को का न्यू ओड़िटर आए हैं कंपनी के अंदर और उसी करिकाने मैंने आपको बोला था कि बहुत जादा मुश्किल है कि जो न्यू ओड़िटर आए हैं वह एकदम से चरपाज दिन के अंदर अंदर सारा ओड़िट करके तो रजल्ट से वह पेस कर देंगे और यहीं कंपनी के तरफ से यहां पर आप लोग देखो बताया गया अभी अभी दस्पेंशन निलंबन है हमारे पिछले ओडिटर के प्रत्यासित इस्तिफे का एक दुरुवाग्यपूर्ण परिनाम था यानि कि जो रेजिगनेशन दिया गया न भी यह ओडिटर की दरफ से यह आप लोग देखोगे भी अनफोर्चनेट आउटकम्स के करण हुए है ठीक इसके बाद आपको अब आपको ऑग इस परकरिया के बाद यह वो तो हो ना ही है ठीक इसलिए आप लोग के अंदर अभी के टाइम अडिटर आये हैं इन्मे परटाम लगेगा अभी इसको पढ़ेंगे देखेंगे अडिट करेंगे उसके बाद रसर्स आएंगे हलांकि company ने अपने quarter 2 के नम्मा तो disclose कर दी है ठीक है लेकिन वो किसे standalone basis पर है तो consolidated basis पर तो results अभी बाकी है तो इसके उपर जोनबी company ने एक date announce की है वो date रखे गए वी 31 July तो यह जोनबी 31 जुलाई तक इन्होंने जोनबी complete करने के लिए बोला है 31 जुलाई तक हम जोनबी results standalone और consolidated basis पर आप लोगो देखोगे इसके अलावा आप लोगो देखोगे इसके जो शेर होल्डिंस है इसके जितने भी आप लोगो देखोगे सब्सिड्रीज कंपनिया है इंट्रनाशनल सब्सिड्रीज है उनके अंदर 100% equity है इनकी 100% जो हिस्सेदारी है वो इनके अंदर है तो इसको लगर प्रेशान यह नहीं है बस यही अभी 31 जुलाई याद रख लेना ठीक इसके लावा जो नभी जो कुछ भी होगा वो आपके साथ आजा करते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब और बाइलागों को प्रैस करकर रखे एंड थैंक्यों फॉर वोच्टिंग दो वीडियो